हेलो दोस्तों, मैं हूँ Shiuly और आप सबका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आपको महाराष्ट्रियन स्टाइल farsan ki Sukhi Sabji या फरसन की चटनी बनाकर दिखाने वाली हूँ। बहुत ही सरल recipe है और खाने में बहुत ही मज़ेदार है। चलिए झटपट recipe देख लेते हैं। मैंने यहाँ पर कढ़ाई बिठाया इंडक्शन पर, तेल डाल देंगे। अपने पसंद से ज़्यादा कम तेल डालिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तेल अच्छा गर्म होने के बाद हाफ़ टी स्पून जीरे डाल देंगे और हाफ़ टी स्पून सरसों डाल देंगे। जीरे और सरसों को अच्छे से चटकने देना है। उसके बाद हम यहाँ पर प्याज डाल देंगे। प्याज यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और स्लाइसेस में काटा है, चाहे तो आप बारीक भी काट सकते हैं। प्याज के साथ साथ हम यहाँ पर नमक भी डाल देंगे स्वाद अनुसार, लेकिन ध्यान रहे नमक बहुत ही कम डालिए क्योंकि हम जो फरसन डालने वाले हैं उसमें भरपूर नमक होता है, इसलिए थोड़ा सा ही नमक डालना है स्वाद के हिसाब से। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है, थोड़ा ट्रांसपेरेंट होने देना है। उसके बाद यहाँ पर हम अदरक लहसुन का कूट या पेस्ट डाल देंगे। डेढ़ टेबलस्पून मैंने लिया है और अभी अदरक लहसुन का कच्चापन ख़त्म हो जाना तक ही भून लेना है। हीट को मीडियम या मीडियम टू लो पर रखेंगे और भून लेंगे। देखिए दोस्तों, अदरक लहसुन का कच्चापन बिल्कुल ख़त्म हो गया है, इसके कच्ची बदबू चली गई है। अभी हम टमाटर डाल देंगे। दो मीडियम साइज़ के टमाटर मैंने बारीक काट लिया है, वो मैंने डाल दिया है। और अभी हम हरी मिर्च का कूट डालेंगे। मैंने ज़्यादा तो कूटा था, लेकिन अभी मुझे याद आया कि फरसन में भी तीखापन रहता है और इसके साथ साथ एक और भी मसाला मैं डालने वाली हूँ जो है कांदा लहसुन मसाला, तो उसमें भी काफ़ी मिर्ची रहती है, इसलिए मैंने थोड़ी सी मिर्ची डाली है। और अभी हम डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और यहाँ पर डाला है मैंने वन फोर्थ टी स्पून धनिया पाउडर। और ये है कांदा लहसुन मसाला, महाराष्ट्र में अवेलेबल है। अगर आप बाहर रहते हैं और आपके पास नहीं मिलता है तो आप यहाँ पर नॉर्मल मिर्ची पाउडर डाल दीजिए। और ये है आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर मैं लगभग एक टीस्पून डाल रही हूँ और अगर आमचूर पाउडर नहीं है तो थोड़ा सा नींबू का रस डाल सकते हैं। और वन फोर्थ टी स्पून मैंने डाला है काली मिर्च पाउडर। थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि पाउडर मसाले जले ना। और अभी हम भून लेंगे। और थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, काफ़ी सूखा सूखा लग रहा है तो और थोड़ा सा पानी मैंने डाल दिया है। अभी हम भून लेंगे, लेकिन और थोड़ा सा पाउडर मसाला बाकी है। ये है सांभर मसाला हाफ टी स्पून और डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला वन फोर्थ टी स्पून शाही गरम मसाला। अच्छे से मिला दिया मैंने। अभी ढक ढक कर कुक करेंगे जब तक कि ऊपर से तेल नहीं दिखने लग जाता और टमाटर अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाता। देखिए दोस्तों, ऊपर से तेल भी दिखने लग गया है और टमाटर भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और पानी बिल्कुल नहीं सूखा है, थोड़ा सा नरम है देखिए।
बिल्कुल सूखा नहीं लिया है मैंने। अभी टमाटर भी सॉफ्ट हो गया है और अभी इसी स्टेज पर हमें फरसन डालना है। मसालों को हमें बहुत ज़्यादा सुखाना बिल्कुल नहीं है, नहीं तो बिल्कुल टाइट हो जाएगी चटनी। तो इसीलिए ऐसे ही नरम रहते रहते हम यहाँ पर फरसन डालेंगे। अगर आपका मसाला बहुत सूख गया होगा तो थोड़ा सा पानी डाल के और थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। अभी देखिए मैंने एक कटोरी फरसन ली है, थोड़ा सा डालते हैं, देखते हैं कितना लगता है। थोड़ा सा मैंने रखा है, देखिए अच्छे से मिक्स कर देते हैं और लगता है तो फिर से और भी डाल सकते हैं। देखिए दोस्तों आ, मसाला बहुत ज़्यादा लग रहा है और फरसन बहुत कम लग रहा है, तो बाकी जितना मैंने रखा है वो भी मैं डाल दूँगी अभी। अच्छे से मिला लेते हैं और हमारी चटनी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अभी अगर आपके पास फ्रेश हरा धनिया हो तो वो डाल दीजिए, मेरे पास नहीं है, मैं स्किप कर रही हूँ। अभी और सुखाना नहीं है, कुछ भी नहीं करना है, अभी बस हीट बंद करना है और गर्मा गर्म फरसन की चटनी को सर्व करना है। तो चलिए दोस्तों फरसन की चटनी को सर्व कर लेते हैं। आपने देखा दोस्तों कितनी इजी recipe है। घर में अगर सब्जी ना हो तो ये सब्जी आप आराम से बना सकते हैं और झटपट आप इसको सर्व भी कर सकते हैं। इस recipe को घर पर ज़रूर ट्राई करें दोस्तों, और अगर ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट करके बताना मत भूलिएगा कि आपको कैसी लगी। ऊपर से थोड़ा सा और फरसन डाल देते हैं, दिखने में अच्छा लगेगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करना ना भूलें। आज के लिए यहाँ तक ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए सेफ रहे, स्वस्थ रहे और खाते रहे। Bye bye.